हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी के एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Xmart Study में। तो साथियों, मैं सुभाष राज स्वागत करता हूं आप सभी के एक बार फिर से। तो साथियों, जैसा कि आप लोगों से बोले थे कि जितना भी क्वेश्चन आप लोगों के माध्यम से पता चलेगा, जो भी मेल्स, इंस्टाग्राम या फिर फेसबुक के माध्यम से जो क्वेश्चंस आप लोगों ने भेजा है, जितना भी क्वेश्चन आप सभी से पता चला है वो सारे क्वेश्चंस को इस क्लास में डिस्कस करेंगे। जितने भी क्वेश्चन आज 29 दिसंबर फ़र्स्ट शिफ्ट, देखो फ़र्स्ट शिफ्ट के रेलवे एनटीपीसी एग्जाम में पूछा गया है, ये आप लोगों के द्वारा बताया गया क्वेश्चन है। जैसा कि आप लोगों ने बताया कि सर ये ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो देखिए, चलिए फिर डिस्कस करते हैं, शुरू करते हैं और देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चन है वो जो आज पूछा गया है, ठीक ना। और सभी ने बोला कि सर हंड्रेड परसेंट रियल क्वेश्चन है ये, तो फिर आप लोग जरूर देखिए। जिनका भी आने वाला पेपर है रेलवे एनटीपीसी ग्रुप डी के लिए, दोनों में ही काम आएगा, तो ज़रूर पूरा वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। तो फिर चलिए शुरू करते हैं साथियों, देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चन जो है फर्स्ट शिफ्ट में फर्स्ट शिफ्ट में पूछे गए हैं, जितना भी आप लोगों के माध्यम से पता चला है। तो फिर देख लेते हैं। सभी साथियों से रिक्वेस्ट है कि देखो यार, सभी साथी जो है ना क्लास को अपना एक लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए दोस्तों के साथ। नए साथी जितने हैं चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए। सभी साथियों से रिक्वेस्ट है। चलिए देखते हैं क्वेश्चंस। चलिए फिर देख लेते हैं कौन कौन से क्वेश्चन थे। देखिए, तो जैसे कि ये रहा पहला क्वेश्चन, मानव विकास सूचकांक में विश्व में प्रथम देश कौन सा है? तो साथियों देखिए, मानव विकास सूचकांक की अगर बात करें ना तो टॉप देश कौन सा है, तो नॉर्वे। नॉर्वे जो है ना सबसे टॉप पर है। और भारत की अगर बात करें तो एक सौ इकतीसवां है। भारत की रैंक क्या है मानव विकास सूचकांक में, तो एक सौ इकतीसवां, ठीक ना। अब आप लोग बोलिए कि ये क्वेश्चन मैंने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है ना, तो बिल्कुल याद रखना। इसमें टॉप पूछा था कि विश्व में प्रथम देश कौन सा है, तो नॉर्वे। और भारत का अगर अगर अगले वाले शिफ्ट में या फिर कल या फिर और आने वाले एग्जामों में अगर ये पूछ लिया जाए कि भारत का स्थान कितना हुआ है, तो याद रखना एक सौ इकतीसवां। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देखिए सांची के स्तूप से बताया जा रहा है कि एक क्वेश्चन पूछा गया था सर, तो सांची के स्तूप से क्या क्वेश्चन पूछ सकता है? देखो सांची का स्तूप यूनेस्को की सूची में कब शामिल हुआ था? यूनेस्को है ना, यहाँ पर यूनेस्को होगा। यूनेस्को की सूची में कब शामिल हुआ था? यूनेस्को की सूची में सांची का स्तूप कब शामिल हुआ था? तो देखो सांची का स्तूप यूनेस्को में नाइनटीन एटी नाइन में शामिल हुआ था, उन्नीस सौ नवासी में। यूनेस्को पढ़ना यहाँ पर यार थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक हो गया है जल्दबाजी में, यूनेस्को है ना, उन्नीस सौ नवासी में ये सांची का स्तूप जो है साथियों यूनेस्को की सूची में शामिल हुआ था। और ये कहाँ पर है, भारत के किस राज्य में सांची का स्तूप? तो मध्य प्रदेश में, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, भारत के भारत में कितने बाघ अभयारण्य हैं? तो साथियों देखिए अभी वर्तमान में तो इक्यावन है, फिफ्टी वन, लेकिन अगर ऑप्शन में पचास था, इक्यावन नहीं था तो पचास ही आंसर होगा। ये तो नया है, अगर अपडेट नहीं हुआ है तो फिर पचास आपका आंसर आता, और अगर इक्यावन आपका ऑप्शन में था तो इक्यावन आंसर आता है ना, लेकिन वर्तमान में अभी इक्यावन है, ये आप याद रखना। आगे देखिए, संविधान दिवस कब मनाया जाता है? तो साथियों देखिए संविधान दिवस 26 नवंबर को मनाया जाता है, क्योंकि 26 नवंबर उन्नीस को भारत भारत के संविधान को अपनाया गया था संविधान सभा के द्वारा, इसीलिए 26 नवंबर को संविधान दिवस, विधि दिवस या कानून दिवस के रूप में मनाते हैं। चलिए आगे देखिए, स्वराज की मांग कब की गई थी? तो साथियों देखिए, स्वराज की मांग जो है ना 1906 में दादा भाई नौरोजी के द्वारा। दादा भाई नौरोजी जिनको नौरोजी है ना, जिसको the grand old man of India कहा जाता है, भारत का वयोवृद्ध व्यक्ति, इन्होंने धन के सिद्धांत का भी निष्कासन किया था, हजार बार मैंने बताया है, है ना, याद रखना। आगे देखिए, एक यूएनओ के बारे में क्वेश्चन आपका था, यूनाइटेड नेशन के बारे में। तो यूनाइटेड नेशन यानी संयुक्त राष्ट्र के बारे में क्या क्वेश्चन हो सकता है? या तो ये पूछ सकता कि इसका स्थापना कब हुई थी। तो देखो, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1946 को, है ना, 24 अक्टूबर माफ करना यार 1945 को, है ना। और देखिए इसका मुख्यालय कहाँ है, तो इसका मुख्यालय है न्यूयॉर्क में, याद रखना 1945 है ये, है ना। और ये देखो हडसन द्वीप पर स्थित है, हडसन द्वीप पर, हडसन देखो ये जो है ना हडसन द्वीप पर स्थित है साथियों, याद रखना। 24 अक्टूबर 1945 को इसकी स्थापना हुई थी और इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। आगे देखते हैं साथियों, सापेक्षता के सिद्धांत के बारे में पूछा था। तो देखो सापेक्षता का सिद्धांत का एक तो फॉर्मूला पूछ सकता है आपका कि सूत्र क्या हो सकता है या फिर किसने किया था। तो देखो सापेक्षता का सिद्धांत दिया था अल्बर्ट आइंस्टीन ने। किसने? आइंस्टीन ने। आइंस्टीन आपका करेक्ट आएगा, महान भौतिक शास्त्री आइंस्टीन, है ना। और इसका सूत्र क्या होता है, तो E equal to M C square. तो क्या पूछा था ये क्लियरली पता नहीं है, लेकिन दोनों में से एक ही होगा। या तो ये पूछेगा कि सापेक्षता का सिद्धांत किसने दिया है, तो आइंस्टीन ने, याद रखना। और इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो E equal to M C square, ये याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं साथियों, अदिश राशि के बारे में एक पूछा था, सदिश अदिश। तो मैंने कितनी बार बताया है कि साथियों एक छोटा सा ट्रिक याद रखना कि इसमें वह आता है वह सदिश राशि है, जैसे कि वेग, संवेग, आवेग, और जिसमें वह नहीं आता वह सदिश राशियां हैं, जैसे कि ऊर्जा हो गया आपका, द्रव्यमान हो गया, कार्य हो गया, ये सब क्या है, अदिश राशियां हैं। तो वो ऑप्शन पे डिपेंड करता है आपका, लेकिन सदिश सदिश राशि पढ़ के जाना। आगे देखिए, परमाणु और लेंस से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसके बारे में कुछ खास जानकारियां नहीं प्राप्त हुई है, केवल बताया गया कि सर परमाणु और लेंस से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था। तो इसको भी थोड़ा सा आप लोग पढ़ लेना, ये सारा मैंने पढ़ा है, कल रात में ही मैंने जो फिजिक्स का क्लास कराया था रात में 8:30 बजे, उसी में बताए हैं परमाणु और लेंस के बारे में, पूरा खत्म करा दिए हैं। चलिए देख लेते हैं आगे क्या है साथियों। एक कोशिका से रिलेटेड क्वेश्चन आया था, बोला गया रॉबर्ट हुक से रिलेटेड। तो रॉबर्ट हुक से रिलेटेड क्या आएगा, कोशिका की खोज किसने करी थी, रॉबर्ट हुक ने। तो रॉबर्ट हुक ने साथियों कोशिका की खोज करी थी, कब, तो 1665 में, याद रखना। आगे देखिए, एक सोडा लाइम का साथियों, सोडा लाइम का एक जो है ना साथियों, यानी चूने का पानी जो होता है उसका रासायनिक फॉर्मूला पूछा गया था, क्या होता है? क्या कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है ना, कितनी बार पढ़ाया है मैंने बताओ, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है साथियों, सोडा लाइम का ये रासायनिक सूत्र याद रखना है ना, ये क्वेश्चन पूछा गया था। आगे देखिए, देखिए एक एचटीटीपी का फुल फॉर्म पूछा गया था कंप्यूटर से रिलेटेड, तो एचटीटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है? हाइपर, देखिए हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल होता है ना साथियों, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल होता है ना, याद रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए एटीपी का फुल फॉर्म पूछा गया था साथियों, तो एटीपी का फुल फॉर्म होता है देखो एडिनो एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट, याद रखना। केमिस्ट्री से रिलेटेड ये क्वेश्चन है, एटीपी का फुल फॉर्म पूछा था तो एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट, ये आप याद रखना। आगे देखिए पित्तरस कहाँ बनता है, पित्तरस से रिलेटेड भी क्वेश्चन था, तो पित्तरस साथियों देखिए पित्तरस कहाँ बनता है? यकृत में, यकृत में बनता है। और ये जमा कहाँ होता है? तो पित्ताशय में जमा होता है। पित्तरस जो है ये यकृत में बनता है और जमा कहाँ होता है? पित्ताशय में। आगे देखते हैं साथियों, एक प्रोटॉन की खोज पूछी थी, तो यार प्रोटॉन की खोज देखो कितनी बार बताया है मैंने कि साथियों कंफ्यूज मत होना, रदरफोर्ड आंसर नहीं आएगा। देखो प्रोटॉन की खोज किसने करी थी? तो गोल्डस्टीन ने। और ये जो नाम है ना प्रोटॉन, इसका नामकरण किसने किया था? तो रदरफोर्ड ने, ठीक ना। ये दोनों बातें याद रखना, लेकिन खोज पूछा था तो गोल्डस्टीन आएगा और नामकरण पूछा था तो रदरफोर्ड आंसर आएगा। आगे देखिए एक योजना से रिलेटेड था, दो योजना से था, एक तो पीएमकेवीवाई, इसका क्या होता है साथियों, फुल फॉर्म क्या होता है? तो देखिए, तो साथियों देखिए इसका फुल फॉर्म क्या होता है, इसका फुल फॉर्म होता है प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना। और इसकी शुरुआत किसने करी थी? तो साथियों इसकी शुरुआत नरेंद्र मोदी जी ने करी थी 2015 में, ठीक है ना, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का, याद रखना। आगे देखिए और एक योजना था साथियों संसद आदर्श ग्राम योजना, तो इसकी शुरुआत कब हुई थी? जयप्रकाश नारायण जी के जन्म दिवस पर 11 अक्टूबर 2014 को, याद रखना, संसद आदर्श ग्राम योजना, ठीक है ना। ये दो योजना से रिलेटेड क्वेश्चन था। एक था कोविड कवच किसने लॉन्च किया, कोविड कवच किसने लॉन्च किया था? तो देखिए जो कोविड कवच को देखिए इंश्योरेंस वालों ने लॉन्च किया था, इंश्योरेंस कंपनी ने, याद रखना है, इंश्योरेंस वालों ने कोविड कवच को लॉन्च किया था। आगे देखिए आर्टिकल 108 किससे संबंधित है? तो साथियों आर्टिकल 108 किससे संबंधित है कि लोकसभा और राज्यसभा का जब संयुक्त अधिवेशन होता है तो उसका वर्णन किया गया है 108 में, अनुच्छेद 108 में, ठीक ना, संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन की। और इसकी अध्यक्षता कौन करते हैं? तो लोकसभा अध्यक्ष। आगे देखिए एक पूछा था साथियों एनडीपीएस एक्ट के बारे में कब लागू किया गया था, ठीक है, नारकोटिक्स ड्रग्स एंड देखिए साइकोट्रोपिक्स सबसेंट सबसेंट एक्ट ये कब लागू किया गया था? तो एनडीपीएस एक्ट जो है साथियों ये 1985 में लागू किया गया था, याद रखना। आगे देखिए, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई के पति का नाम पूछा था, तो देखिए झांसी रानी झांसी की रानी लक्ष्मीबाई के पति का नाम था गंगाधर राव। क्या था? गंगाधर राव। ये सारे क्वेश्चन आप लोगों के द्वारा बताया गया है। देखो उत्तर पूर्व भारत में, देखिए उत्तर पूर्व भारत से निकलने वाली शारदा नहर जो किस देश में बहती है? तो साथियों देखिए उत्तर पूर्व भारत से निकलती है ये नदी शारदा, माफ करना शारदा नहर, और ये किस देश में बहती है? तो नेपाल में, याद रखना। आगे देखिए, राज्यसभा विशेष बहुमत के द्वारा राज्य की सूची के किस विषय पर लोकसभा को एक वर्ष के लिए कानून बनाने के लिए एकीकृत अधिकृत कर सकती है? यह किस अनुच्छेद में स्थित है? तो अनुच्छेद दो सौ उनतालीस, माफ करना अनुच्छेद दो सौ उनचास में। ये क्वेश्चन मैंने कितनी बार पढ़ाया है आपको, आर्टिकल 249 वाला, याद रखना। देखिए और एक क्वेश्चन पूछा था साथियों, देखिए क्विस्टेरी लेक के बारे में, तो ये देखिए क्विस्टेरी लेक जो है ना साथियों ये पुडुचेरी में स्थित है। कहाँ है? पुडुचेरी में, याद रखना। आगे देखिए, आधुनिक रसायन शास्त्र का पिता किसे कहते हैं, ये पूछा गया था। तो यार लवोजियर को कितने बार बताया था मैंने, एंटोनी लवोजियर, याद रखना। आगे देखिए, देखो धंगर है ना, धंगर, देखिए यहाँ धनगर लिखा गया है, आप ऐसे भी धंगर इसको लिख सकते हो। धंगर डांस किस राज्य में प्रचलित है? तो ढंगर राज्य, देखो ढंगर डांस जो है ना साथियों ये किस राज्य में प्रचलित है? तो गोवा में, याद रखना गोवा में। आगे देखिए, चाम मास्क डांस के, देखो चाम मास्क डांस ये किस राज्य में प्रचलित है? तो साथियों ये भी क्वेश्चन आया हुआ था। देखो चाम मास्क डांस ये किस राज्य में प्रचलित है? तो सिक्किम और लद्दाख में, याद रखना। आगे देखिए, मौर्य प्रशासन में टैक्स वसूलने वालों को क्या कहा जाता था? तो साथियों देखिए मौर्य प्रशासन में टैक्स वसूलने वालों को क्या कहा जाता था? तो याद रखना समाहर्ता। क्या कहा जाता था? समाहर्ता, याद रखना। आगे देखिए, E bike go, E bike go के हाल ही में ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो साथियों देखिए ये क्वेश्चन मैंने कराया था आपको डेली के करंट अफेयर्स वाले में। ई बाइक गो के ब्रांड एम्बेसडर हरभजन सिंह को बनाया गया था, है ना, हरभजन सिंह को, याद रखिए। आगे देखिए, आरटीजीएस का फुल फॉर्म अभी कुछ दिन पहले पढ़ाए हैं, पढ़ाए हैं कि नहीं? अभी कुछ ही दिनों पहले पढ़ाए थे यार, सवेरे आठ बजे वाली क्लास में। और जो 750 वाला करंट वाला वीडियो, करंट वाला जो क्लास आपको कराए हैं जिसमें 750 क्वेश्चन है, उसमें भी आपको ये क्वेश्चन कराए हैं। देखो रियल टाइम ग्रोस सेटलमेंट ये आरटीजीएस का फुल फॉर्म होता है। आगे देखिए, पुर्तगालियों ने मुंबई को कब, देखो पुर्तगालियों ने मुंबई को कब गिफ्ट के रूप में दे दिया था? तो देखिए 1661 में, है ना, 1661 में पुर्तगालियों ने मुंबई को गिफ्ट के रूप में दे दिया था। आगे देखिए, नकदी की इक्विडिटी को नियंत्रित करने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है? तो साथियों देखना यहाँ करेक्ट आएगा रिवर्स रेपो रेट दर का। रिवर देखो रिवर्स रेपो रेट दर और एसएलआर का, याद रखना सभी, है ना। आगे देखिए, आमेर का किला किस राज्य में है? तो साथियों आमेर का किला राजस्थान में है ना, जयपुर के, राजस्थान के जयपुर में। ये भी मैंने हजार बार पढ़ा है यार, ये क्वेश्चन गिन नहीं सके हुए इतनी बार पढ़ा है। देखिए करंट का और एक क्वेश्चन, सितंबर 2020 तक मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? तो साथियों सितंबर 2020 तक भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त थे सुनील अरोड़ा जी, है ना। और अभी वर्तमान में कौन है? तो सुशील चंद्र और राजीव कुमार जी, सुशील चंद्र और राजीव कुमार अभी वर्तमान में भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं ये दोनों। और सितंबर 2020 तक पूछा गया था, इसीलिए सुनील अरोड़ा आएगा। हो सकता है अगले क्लास में आपको वर्तमान भी पूछ लिया जाए, तो याद रखना। आगे देखिए, एसएनटीपी का फुल फॉर्म क्या, क्या होता है ये पूछा था। तो साथियों एसएनटीपी का फुल फॉर्म होता है सिंपल नेटवर्क टाइम प्रोटोकॉल, याद रखना, सिंपल नेटवर्क टाइम प्रोटोकॉल। आगे देखिए, आनुवांशिकी के आनुवांशिकी के जनक कौन है? तो यार ग्रेगरी मेंडल, मेंडल करेक्ट आएगा ना आनुवांशिकी के जनक। चलिए आगे देखते हैं, निजामुद्दीन औलिया की दरगाह कहाँ पर है? तो साथियों देखो, निजामुद्दीन औलिया की दरगाह के बारे में पूछा है तो वो तो नई दिल्ली में है ना साथियों, नई दिल्ली में। तो साथियों इतने ही क्वेश्चन थे जो आज मिल पाए, ठीक ना। <clears throat> वैसे भी 40 क्वेश्चन जीके जीएस में से 35 क्वेश्चन जो आप लोगों ने बताया वो मैंने करा दिया। और हाँ, और एक बात, ये क्वेश्चन जो है ना आप लोगों के द्वारा बताया गया है साथियों कि <clears throat> आप लोग जितने भी साथियों ने, मेरे स्टूडेंट्स जितने भी हैं जिन्होंने पेपर दिया उन्हीं के अनुसार ये क्वेश्चन को बनाया गया है। और मुझे लगता है कि ये क्वेश्चन जो है 100% रियल क्वेश्चन है, क्योंकि आप अगर पेपर दे के आओगे तो गलत थोड़ी बताओगे कि सर ये क्वेश्चन आया था। तो देख लेना क्वेश्चन को और एक बार, और सेकंड Shift का जो क्वेश्चन है वो भी मैं करा दूंगा जैसे ही पेपर ख़त्म हो जाएगी। चार, साढ़े चार, साढ़े चार बजे पेपर जो है ख़त्म होता है ना सेकंड Shift वाला, तो उसके बाद भी जो है क्वेश्चन को तलाशने के बाद जो है आपको वो वीडियो भी प्रोवाइड करा देंगे। तो साथियों क्लास को सभी साथी शेयर करिए अपने अपने दोस्तों के साथ, ताकि वो भी देखें कि कैसा कैसा क्वेश्चन आया था। आप लोग सभी साथी भी वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए और चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लेना और कमेंट करके जरूर बताना क्लास कैसा लगा है। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।